In this class we are going to discuss the switching circuit of the logic gates, OR gate, AND gate, NOT gate. ये जो तीन गेट है ये बेसिक गेट होते हैं, इनका आज हम स्विचिंग सर्किट देखेंगे क्या होते हैं। तो पीछे वाली जो क्लास थी उसके अंदर हमने बताया था आपको कि गेट्स कैसे काम करते हैं, उसमें एक प्रैक्टिकल डेमो भी करवाया था। उसके अंदर देखा था हमने कि दो इनपुट्स थी ए और बी, वो क्या थी उनको एक बार देखते हैं, फिर इनको हम करेंगे आगे। तो स्टूडेंट्स आपने इस प्रकार का कोई ये देखा था जो हमने दिखाया था, तो इसके अंदर आप देखो ये आपकी ए है, ये ज़ीरो वन, क्योंकि जो logic gates इनके अंदर डिजिटल सिस्टम यूज़ होते हैं जिसके अंदर ऑफ होता है या ऑन होता है। इसी तरह ही इसके अंदर भी ये आपकी बी इनपुट है और आउटपुट के लिए यहाँ पे एक इंडिकेटर लगा हुआ है। अब देखो सामने बोर्ड के ऊपर मैंने इसी प्रकार से ये डायग्राम बनाए इनके, तो इनको वन बाई वन इनका डिस्कस करते हैं कैसे। तो ये आप देखो ये है आपकी इनपुट ए, ये है इनपुट बी और ये है आउटपुट वाई। वाई का मतलब ये जो इंडिकेटर का जो बल्ब है ये ग्लो करेगा या नहीं करेगा वो इन पे डिपेंड करती है। इसी तरह तीनों को मैं कंपेयर करके पढ़ा रहा हूँ। ये है आपकी इनपुट ए, इनपुट बी, ये है आपका इंडिकेटर, इंडिकेटर मतलब बल्ब दिखा दिया हमने। नैंड गेट, NOT गेट के अंदर एक ही होती है, यहाँ पे आपका वाई आएगा। वाई मीन्स आउटपुट, आउटपुट का मतलब ग्लो या वो नहीं जलेगा। तो अब देखो OR गेट का जो हमने ऑपरेशन डिस्कस किया था, OR गेट का जो ऑपरेशन था वो था प्लस। ट्रूथ टेबल कैसे लिखी जाती है कि ये सभी ज़ीरो और वन की पॉसिबल सारी पॉसिबिलिटीज जो हमने लिख रखी है ऐसे लिखेंगे इसको हम। अभी मैंने यहाँ से लिखना स्टार्ट करवाया था, दो की ज़ीरो, दो की एक, दो की ज़ीरो का मान कितना होता है एक, तो एक बार ज़ीरो, एक बार एक, एक बार ज़ीरो, एक बार एक। और यहाँ कैसे करेंगे, दो की शक्ति एक, यानी कि दो की शक्ति एक कितनी होती है दो, तो दो बार ज़ीरो, दो बार एक, ठीक है। अब इनको प्लस करके लिखेंगे, देखो zero plus zero zero, one one, one plus one, यानी कि ये भी ऑन ये भी ऑन, वो जो मैंने स्कूटी का एग्जांपल दिया था आपको कि वो भी ऑन होगा और ये भी ऑन होगा तभी वो काम होगा, तो ये आएगा आपको वन। अब इसको हम इस गेट में देखते हैं कि हमारे पास कोई बैटरी है, यहाँ से करंट चल रहा है आई, और अभी देखो ज़ीरो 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 का मतलब ये दोनों OPEN CIRCUIT हैं। जब सर्किट ओपन होगा तो इसमें से करंट का फ्लो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे गैप आ गया, ये आपस में वायर जुड़े नहीं हैं। तो आप बताओ क्या ये बल्ब जलेगा? जब ये भी ऑफ होगा ये भी ऑफ होगा तो ये बल्ब भी क्या होगा, ऑफ होगा। तो पहली वाली समझ में आ गई। सेकंड देखते हैं इसके अंदर कि ज़ीरो वन, ज़ीरो वन का मतलब ए ज़ीरो और बी वन, बी वन हो, बी वन का मतलब इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। अब बताओ ये जलेगा कि नहीं? यहाँ से जो करंट जाएगा वो ऊपर तो उसका रास्ता बंद है, लेकिन उसका सर्किट पूरा हो गया, वो यहाँ से घूमता हुआ यहाँ से जाता हुआ इसके अंदर से जाएगा तो आपका बल्ब जो है वो बल्ब जो है वो ग्लो करेगा। ठीक है, इसी तरह नीचे वाली कॉम्बिनेशन भी देख लेंगे। इसको ऑफ करते हैं हम, बी वाली को तो करते हैं ऑफ और इसको करते हैं ऑन, ये हमने जोड़ दिया। अब बताओ बल्ब ग्लो करेगा कि नहीं करेगा? जैसे इसमें से करंट जाएगा, अब उसका रास्ता यहाँ से बंद होगा, लेकिन अब वो यहाँ से चला जाएगा और ये ग्लो करेगा। उसके बाद दोनों वन वन, वन वन का मतलब ये भी बंद हो ये भी बंद हो। तो मैं किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ में हमने डिस्कस किया था ये कि जैसे करंट जो जाएगा, ये करंट दो हिस्सों में बढ़ जाता है। मान लो यहाँ पे आ गया आई बाई टू और यहाँ भी कितना होगा आई बाई टू। तो जैसे घूम के इसमें जाएगा तो वापस कितना आ जाएगा, incoming current is taken positive, तो बाहर कितना निकलेगा, आई ही निकलेगा। जितना करंट गया था उतना ही आया, इसको फिर करंट मिलेगा ठीक ग्लो करेगा। तो ऐसे OR गेट का आपने समझ में आ गया। उसके बाद इसी तरह आता है AND गेट। AND गेट के अंदर होता है ऑपरेशन, इसका होता है गुणा, स्टार मल्टीप्लिकेशन। तो इनको गुणा करेंगे तो zero into zero zero, zero into one one, zero into one zero, ये भी zero, one into one into one. अब इसको चेक करते हैं, देखो यहाँ पे स्विच हमने दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगा रखे थे। अब इसके अंदर जो स्विच है दोनों आपके सीरीज कॉम्बिनेशन में आ गए। तो चेक करते हैं, देखो ये अगर ज़ीरो ये भी ज़ीरो, यानी कि दोनों ओपन होंगे तो बताओ बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा, क्योंकि ये दोनों करंट यहाँ तक तो आ जाएगा लेकिन आगे दोनों करंट यहाँ इसके बाद आगे जाएगा ही नहीं। ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, ज़ीरो ज़ीरो का मतलब यहाँ पे सर्किट टूटा हुआ है, OPEN CIRCUIT है ये। उसके बाद मान लो इसको अब आपने एक कर दिया तो ये यहाँ तो जुड़ गया, लेकिन इससे आगे जाएगा ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे ब्रेक है। उसके बाद आपने इसको एक कर दिया, इसको ज़ीरो कर दिया, इसको जोड़ दिया, लेकिन आगे फिर ब्रेक आ गया, आगे करंट जाएगा ही नहीं। तो ये करंट कब जाएगा, देखो इसमें से करंट कब जाएगा, जब दोनों वन वन हो। वन वन का मतलब ये भी ऑन हो, ये भी ऑन हो। ऑन का मतलब सर्किट क्लोज हो। अब करंट जो है इसके पूरे इसके अंदर से निकल के जाएगा और आपका बल्ब जो है वो ग्लो कर जाएगा। तो AND गेट के अंदर both inputs must be one one. ठीक है, आगे देखो एक NOT गेट बच गया। NOT गेट में तो अपनी एक ही इनपुट होती है, वो इसका नाम होता है इन्वर्टर का नाम कॉम्प्लीमेंट। तो इसका जो ऑपरेशन होता है वो कॉम्प्लीमेंट होगा। इसमें थोड़ा ध्यान से देखेंगे, इसको मैं दो तरीके से समझाऊंगा कि भाई अगर ज़ीरो करेंगे, ए को ज़ीरो करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। वन हो जाएगा मतलब ये बल्ब जल जाएगा, ये बल्ब जो है वो ऑन होगा। तो इसको समझते हैं कैसे, देखो एक बार यहाँ पे जैसे ही और इसको वन करेंगे तो वो बंद हो जाएगा, उल्टा करता है ये। तो जैसे फिर हम फॉर एग्जांपल हम ये समझ लेते हैं, ज़ीरो वाला समझते हैं कि जब ये यहाँ से खुला हुआ सर्किट है तो यहाँ से जो करंट जा रहा है उस करंट को अब घूम के आना पड़ेगा इस रास्ते से, क्योंकि ये तो रास्ता बंद है। यहाँ से घूमता हुआ आएगा तो वो बल्ब को ग्लो करेगा और वापस अपनी बैटरी के अंदर इसका सर्कल चलता रहेगा। यानी कि ए जब ज़ीरो थी तो ये ग्लो किया है, उसके बाद देखते हैं अगर ये एक हो जाएगा तो ऑफ क्यों हो जाएगा। इसको हमने एक का मतलब इसको ऑन कर दिया, एक का मतलब ऑन, ये ऑन कर दिया तो अब देखते हैं क्या होगा। अब देखो करंट के पास दो ऑप्शन आ गए जाने के लिए। करंट जो है, करंट के पास दो रास्ते हैं, जब वो यहाँ से जाएगा, एक रास्ता तो उसके पास यहीं से ही वापस अपनी बैटरी में आने के लिए, इसको हम बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। करंट जो है हमेशा सबसे छोटा रास्ता लेता है, अगर उसके पास ऑप्शन आ जाए तो वो बड़े वाले रास्ते से जाता ही नहीं है और वो छोटे रास्ते से अपना पाथ लेता है, उसको बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। तो करंट जो है वो यहीं से घूम के यहीं आ जाएगा, तो आगे इसके पास जब करंट जाएगा ही नहीं तो क्या रहेगा, ऑफ। एक तो हो गया ये, ठीक है। इसका दूसरा पार्ट और देख लेते हैं। एक तो तरीका समझ में आ गया, current always takes the shortest path, ये जो बड़ा वाला पाथ है इसको फॉलो नहीं करेगा। उसके बाद इसके आगे एक और देख लेते हैं इसी में ही कि मान लो यहाँ से करंट जा रहा है तो वो दो हिस्सों में बट गया, ये हमने इसको ऑन कर रखा है तो ये होगा आई बाई टू और यहाँ भी होगा आई बाई टू। तो लेकिन क्या होगा, I by two I by two, ये इसका रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि ये करंट इसको ग्लो नहीं कर पाएगा और ये डीसी रहेगा। तो दो तरीके से मैं समझाते हैं, current takes the shortest path और करंट की अमाउंट इतनी कम हो जाएगी, बढ़ जाएगी कि इसका रेजिस्टेंस इसके ऊपर इसके हैवी हो जाएगा और वो ग्लो नहीं करने देगा। तो ये था भाई switching circuit of the gate, शायद आपको समझ में आ गई होगी। ये मैंने डेमो में भी करके दिखाया था पीछे वाली वीडियो में। ये ऐसे कहते हैं कि सौ बार कानों सुनी से एक बार आंखों देखी अच्छी होती है, और तो आंखों देखी मैंने आपको दिखा दी है। ये देख लो, ये वही स्विच हैं जो मैंने ऊपर बना रखे, ऊपर डायग्राम में भी देखते रहो, ए बी, ये ए है आपकी, मेरी उंगली के पास दिखाई दे रहा होगा ए बी, ये आपकी आउटपुट है इंडिकेटर, इनके सभी पॉसिबल कॉम्बिनेशन मैंने बना के दिखा दी थी। तो ये switching, switching circuit of the तीनों जो बेसिक gates हैं मैंने करवा दिए, तो ये समझ में आ गया होगा आपके। आगे देखते हैं इसके अंदर कि जो यूनिवर्सल gates कौन से होते हैं। यूनिवर्सल gates हमारे पास ये होते हैं नैंड गेट और नोर गेट, इनको यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। इनको यूनिवर्सल गेट इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनकी सहायता से हमारे जो बेसिक गेट है, हमारे जो बेसिक गेट है जिनको हमने पढ़ा है अभी कि NOT gate, AND gate, OR gate, इनको प्राप्त कर सकते हैं हम। नैंड गेट से हम ये तीनों के तीनों गेट बना सकते हैं, नैंड गेट से ये तीन गेट प्राप्त किए जा सकते हैं, इसलिए इनको हम बोलते हैं यूनिवर्सल गेट। इसी तरह ये नोर गेट से, नोर गेट से ये तीनों के तीनों gates हम बना सकते हैं, तीनों बेसिक gates बना सकते हैं, उनको हम बोलते हैं यूनिवर्सल गेट। तो यूनिवर्सल गेट वो होते हैं जिनकी सहायता से बेसिक gates को आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। तो यूनिवर्सल gates के बारे में पता चल गया आपको यूनिवर्सल gates किन को कहते हैं। आगे है दो बातें हमको थोड़ा कंफ्यूज करती है इनमें इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम के अंदर, कि जैसे कोई आपसे पूछे भी CLOSED CIRCUIT, तो CLOSED CIRCUIT को हम बोलते हैं ऑन। तो अब कोई सोचेगा भी क्लोज हो गया तो इसका मतलब हमने उसको बंद कर दिया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम ऑन लिख रहे हैं, जैसे मैं कहूँ कि ये दरवाज़ा अब क्लोज कर दो, तो दरवाज़ा जब क्लोज करेंगे तो आप सोचोगे सर आपने बंद कर दिया उसको, ऑफ कर दिया, लेकिन आपने ऑन लिखा है। यहाँ पे थोड़ा उल्टा सिस्टम है। देखो क्लोज सर्किट का मतलब होता है कि जैसे ये कोई यहाँ पे कोई बल्ब लगा दिया मैंने, और यहाँ पे बैटरी भी है, यहाँ पे की है, तो आप थोड़ा ध्यान दो, ये जो आपकी ये जो बैटरी है इसका जो करंट चल रहा है, ये अपना जो करंट चल रहा है, ये करंट यहाँ आएगा नहीं आएगा, तो कैसा सर्किट है बताओ? ये ये OPEN CIRCUIT है क्योंकि खुला है यहाँ से, तो OPEN CIRCUIT है तो यानी कि जब करंट को जाने के लिए पूरा रास्ता ही नहीं मिल रहा है, यहाँ से तार जो है OPEN CIRCUIT का मतलब टूटा हुआ है, तो करंट फ्लो ही नहीं करेगा, तो, तो बताओ ऑफ होगा कि नहीं होगा, या ये बल्ब जल जाएगा बताओ। तो OPEN CIRCUIT का मतलब जहाँ चाबी खुली है और वो क्या है, ऑफ है, लेकिन जैसे ही देखो मैं इसको यहाँ पे टच करता हूँ, चाबी लगाता हूँ, बाइक के अंदर अपनी चाबी लगाते हैं तो वो आपकी लाइट ऑन होती है। अब जैसे चाबी लगाई है तो ये हो गया। अब ये सिस्टम देखो क्लोज हो गया। देखो पहले यहाँ खुला था, पहले ये सिस्टम खुला था, और अब जैसे मैंने यहाँ पे चाबी लगा दी है तो ये सिस्टम क्या हो गया, क्लोज सिस्टम हो गया। तो ऑन हो गया कि नहीं हो गया? हमने जैसे बाइक में चाबी डाली, ऑन करी, तो उसकी जो जितनी भी इंडिकेटर थी, न्यूट्रल लाइट थी, वो सारी की सारी ऑन हो गई है और सर्किट क्लोज हो गया। तो देखो क्लोज का मतलब ऑन और ओपन का मतलब ऑफ, तो ये दोनों चीज़ कंफ्यूज करने वाली थी, शायद अब आपको ये क्लियर हो चुकी होंगी।